हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग and welcome back to your own channel. So guys, आज हमने देखा था कि जो मार्केट में पर्टिकुलर जो रैली थी, हमने देखा कि मार्केट गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद हमने आपको NIFTY की जो वीडियो पर्टिकुलर बना के आप लोगों को ले दी थी, उसमें हमने आपको कहा था कि 9400 के ऊपर जब NIFTY निकलता है, सस्टेन करता है, तो NIFTY को बाय करिए फॉर अ टारगेट ऑफ 9500 का। हमने आपको कहा था कि अगर 9250 का लेवल या 9300 का लेवल ब्रेक करता है, जो आप लोगों को लेवल्स दिए गए थे उसके हिसाब से आप चले गए होंगे तो आप सेफ रहे होंगे। गाइस, हम बात करते हैं Stocks की, जो हमने आप लोगों को Stocks प्रोवाइड करा है वो पर्टिकुलरली चले हैं। हमने देखा था थोड़े बहुत गैप अप ओपन हो गए थे या गैप डाउन ओपन हो गए थे, तो उसके हिसाब से आप लोग ट्रेड नहीं ले पाए होंगे। सो इस पर्टिकुलर वीडियो पे हमने आपको लेवल्स प्रोवाइड कराने हैं कि किस लेवल पे आपको शॉर्ट करना है, किस लेवल पे बाय करना है, तो आप उस हिसाब से आप अपनी trading कर सकते हैं। सो फर्स्ट जी एंटरटेनमेंट है जिसको आप शॉर्ट करके चल सकते हैं। 148.5 इसका सीएमपी है, 151 का stop loss मेंटेन करना है, 145, 140.5 तक के targets हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। CONCOR की बात करें तो सेल अराउंड 340, 343 है। सो गाइज, ये जो आपको लेवल दिए जा रहे हैं जहां पर आपको सेल करना है या बाय करना है, उसी लेवल के आसपास आप बाय करिए और स्ट्रिक्ट stop loss मेंटेन करके रखिएगा, क्योंकि मार्केट जिस तरीके से वॉलेटाइल है, अभी जिस तरीके से मार्केट ऊपर से नीचे गिर रही है, एक इंडिकेशन हमें मिल चुका है कि मार्केट को हमें हाई लेवल्स पे जाके शॉर्ट करना है। सो गाइस, अब हो सकता है ये है कि जब मार्केट शुरुआत में ऊपर खुल रही है और फिर नीचे जा रही है, तो प्रोबेबली हो सकता है कि जो मैं आप लोगों को ये सेल के Stocks दे रहा हूँ, कल मार्केट ओपन होते वक्त जब मार्केट ओपन हुए तो शायद अपने stop loss के आसपास ही ओपन होए, तो आपको केयरफुली ट्रेड करना है और अपना जो रिस्क मैनेजमेंट है उसको हिसाब से लेकर आपको चलना पड़ेगा। सो, अभी जो ये ट्रेड कर रहा है CONCOR 336 पे ट्रेड कर रहा है, तो आपको सलाह ये दी जाएगी क्योंकि 336 थोड़ा लोअर लेवल है और यहाँ से अगर हम अपने targets की बात करते हैं तो stop loss बहुत ऊपर आपको देखने को मिलेगा। सो इस हिसाब से आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो परफेक्ट नहीं बैठेगा। तो 340, 343 के आसपास आपको CONCOR मिलता है कल, तो शॉर्ट करके चलिए। 343 का 8 का stop loss मेंटेन करिए। 330, 314 तक के targets हम CONCOR के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। KOTAK BANK बाय करने की सलाह दी जाएगी। कल हमने देखा था कि आज की बात अगर हम करें तो मार्केट पे KOTAK BANK पे एक नीचे की तरफ से एक रिकवरी आने की कोशिश करी थी, पर वो सस्टेन नहीं कर पाया था। सो गाइस, सलाह ये दी जाएगी कि 1238 ये पर्टिकुलर लेवल के नीचे जब जाता है तो हमें शॉर्ट करना है। 1232, 1216 तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको 1250 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। INFOSYS की बात करें गाइस, INFOSYS शॉर्ट है 672 के नीचे, 674 का stop loss current market price है, 679 का stop loss मेंटेन करना है। 666 एंड 658 तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं INFOSYS के अंदर।
लास्ट आता है TATA STEEL, जो बाय करने की सलाह है, जिसमें से हमने चार आपको शॉर्ट के लिए दिए हैं, एक बाय के लिए जो कि TATA STEEL है। ये पर्टिकुलरली एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, जिस जो अभी तक higher side higher high high lows बना रहा है और अपनी एग्जैक्ट लो रेंज में। सो 273 इसकी क्लोजिंग है और एग्जैक्ट अपने सपोर्ट ट्रेंड लाइन पे है, तो ब्रेक ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन इवन पॉइंट आ सकता है। सो इसको कॉशियसली ट्रेड करना है। बाय आपको करना है जब ये अपने एग्जैक्ट जो इसका सी एम पी एस के ऊपर 15 मिनट की जो कैंडल है वो क्लोज देती है, तो आप अपने जो भी आपका टूल है उसके थ्रू अपनी वॉच कर सकते हैं, जो भी आपका सिस्टम है। जैसी 15 मिनट की कैंडल इस पर्टिकुलर सी एम पी के ऊपर क्लोज होती है, बाय कर सकते हैं with stop loss of 270, target 276 and 279 तक के आपको मिल सकते हैं। So guys Nifty bank Nifty की जो मैंने वीडियो थी वो बना चुका हूँ, तो आप उसको जाके वॉच कर चुके हैं, जो मैंने कल ही बनाई थी अपने लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाके देख सकते हैं। मैं एक ओवर रिव्यू दे देता हूँ कि मार्केट में दोबारा क्या हो सकता है। तो मैं NIFTY के चार्ट में बढ़ता हूँ और आपको एक बार थोड़ा बहुत ओवर रिव्यू दे देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि NIFTY का चार्ट ओपन है, पर्टिकुलर मैंने ये ट्रेंड लाइन आप लोगों के लिए ड्रॉ कर रखी है। सो ये ट्रेंड लाइन जो आप देख रहे हैं कि ये हायर साइड में ट्रेंड लाइन बनी है, यानी कि राइजिंग ट्रेंड लाइन है। तो ये इंडिकेट कर रहा है कि अभी जो लोज हैं वो हायर लेवल में शिफ्ट हो रहे हैं। सो इसका इंडिकेशन है कि शॉर्ट टर्म में अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अर्ली चार्ट ओपन करा हुआ है, तो शॉर्ट टर्म में जो NIFTY है उसका ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है, यानी कि जब तक ये अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करती है तब तक हम मान के चल सकते हैं कि अभी भी ये मार्केट में पॉजिटिव है। सो अगर हम इसके प्रीवियस लो की बात करें वो 8900 के आसपास आता है, जो कि अराउंड आप देख सकते हैं ये पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन है। तो ये लेवल जब तक ब्रेक नहीं करता तब तक हमें एज्यूम करके चल सकते हैं कि शायद यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी है कि दोबारा एक अप मूव NIFTY दे सकता है। दूसरी अप मूव की अगर हम बात करें, दूसरी अगर चांस की बात करें, तो जैसा कि आप ये ट्रेंड लाइन देख रहे हैं, ये ट्रेंड लाइन पे इसने यहाँ तक मूवमेंट लिया, उसके बाद हमने देखा इसने आर्ली चार्ट में 2.15 के आसपास NIFTY ने बहुत तेज़ी से गिरावट दिखाई और वो पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने में कामयाब हो गया और इसके नीचे जाके इसने क्लोजिंग दे दी है। सो अब हमें वेट क्या करना है, कल अगर मार्केट बाय चांस ओपन होता है हायर साइड में तो प्रोबेबली हो सकता है कि शायद वो दोबारा ऊपर जाने की कोशिश करे और ट्रेंड लाइन पे अपना एक रेजिस्टेंस माने। अगर हमें कल मार्केट में NIFTY में आपको ट्रेड करना है तो किस तरीके से ट्रेड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। NIFTY में आप लोगों को गाइस पॉजिटिव साइड में ट्रेड करना है जब ये पर्टिकुलर आपको लेवल देखिए गाइस अभी मार्केट पे ये ट्रेड कर रहा है, एग्जैक्ट इसका स्पॉट लेवल है 9200 का, 9222 लेवल्स है। तो अब कल मार्केट में ये क्या कर सकता है, दो सिनेरियो है। पहला सिनेरियो है कि जो आप ये रेड ग्रीन कैंडल देख रहे हैं शायद अप मूव आए और कल एक गैप अप के साथ दोबारा ये अपनी ट्रेंड लाइन की तरफ वापस जाने की कोशिश करे, या फिर हो सकता है कि वहां तक अगर ये नहीं भी जाता तो ये यहाँ तक तो जाने की कोशिश करेगा, जो कि इसका प्रीवियस आप देख सकते थे इसका सपोर्ट की काम कर रहा था, जो कि अब एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है।
तो यानी कि ये प्रोबेबली ट्वेंटी नाइन्टी टू ट्वेंटी टू के लेवल से कहाँ तक अपसाइड में जा सकता है, नाइन्टी टू सेवेंटी से लेके, इसका जो लेवल है अपर साइड में नाइन्टी थ्री ट्वेंटी का। ये जो लेवल है, ये जो रेंज है जो मैंने आपको बताया है नाइन्टी टू सेवेंटी से लेके नाइन्टी थ्री ट्वेंटी की जो पचास रुपए की जो रेंज है, यहाँ तक ये पर्टिकुलर NIFTY कल जा सकता है अपसाइड में। और शॉर्ट में हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि शॉर्ट में ये नाइन्टी वन फिफ्टी तक जा सकता है, और अगर उसे ब्रेक करता है गाइस तो इसका एग्जैक्ट सपोर्ट जो आता है वो आता है नाइन्टी फिफ्टी एंड एट्टी नाइन हंड्रेड का लेवल। सो क्या करना है शॉर्ट के लिए है, जो शॉर्ट लेकर बैठे हुए हैं, जो करना चाहते हैं, नाइन्टी वन फिफ्टी के नीचे शॉर्ट करिए, आप शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। नाइन्टी वन फिफ्टी के नीचे क्लोज होती है। अब क्लोज मैं आपको दोबारा बता देता हूँ गाइस। अब देखिए गाइस, ये आप कैंडल देख रहे होंगे, ये जो कैंडल देख रहे हैं, अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी, इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान से समझेगा। बहुत लोग हैं जो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के थ्रू पे कंफ्यूज होते हैं, वो इस बात को समझेंगे तो डेफिनेटली उस चीज़ से बच पाएंगे। मैंने आप लोग इस ये जो कैंडल आप देख रहे हैं, ये कैंडल बनी है सुबह नौ पंद्रह पे, जो कि एक घंटे की कैंडल है। अगर आप इसका हाई देखेंगे तो इसका हाई है अराउंड नाइन्टी फोर थर्टी थ्री का। मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी बहुत बार बता चुका हूँ। तो ये नाइन्टी फोर थर्टी थ्री का लेवल है जो इसका हाई है। अब गाइस मैं पंद्रह मिनट की कैंडल पे जाता हूँ। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, पंद्रह मिनट की कैंडल पे आप देखिएगा, ये जो कैंडल देख रहे हैं, ये पर्टिकुलर जो कैंडल है रेड कलर की कैंडल, एग्जैक्ट ये कैंडल बनी थी अप साइड पे। अब आपने अगर वो मेरी वीडियो देखी होगी जो मैंने अभी अभी देख रहा था, तो जो पीपल लोगों ने वॉच करे थे वो दो सौ ढाई सौ लोगों ने देखा था उस वीडियो को। तो मैं मान के चल सकता हूँ अगर वो लोग मेरी ये वीडियोस देख रहे हैं तो उन्हें पता होगा कि मैंने कहा था नाइन्टी फोर हंड्रेड के ऊपर बाय करने के लिए, जो मैंने अभी आप इसी वीडियो में आपको पहले भी ये बात बताई। तो गाइस मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बहुत बार कहा है कि जब तक पंद्रह मिनट की कैंडल जब बनती है तब आपको ट्रेड नहीं लेना, जब तक अगली कैंडल जो है वो उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देती है। यानी कि ये जो कैंडल आप देख रहे हैं, ये कैंडल बनाई, ये कैंडल बनाने के बाद ये कैंडल इसने बनाई और ऊपर गया नाइन्टी फोर फोर्टी तक। तो गाइस आपको ट्रेड नहीं लेना ये सोच के कि नाइन्टी फोर हंड्रेड के ऊपर चला गया है तो अब मैं बाय बना सकता हूँ क्योंकि मैंने कहा है। मेरे कहने पे तो आपको वैसे ट्रेड नहीं लेना चाहिए, मैं सिर्फ आपको अपनी नॉलेज प्रोवाइड कराने की कोशिश कर रहा हूँ। बट अगर आप ट्रेड लेते भी हैं तो आपको स्मार्टली प्ले करना है। अब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आर्ली चार्ट में वॉच करिए, ट्रेड कैसे लेना है फिफ्टीन मिनट्स कैंडल को देख के। सो गाइस ये फिफ्टीन मिनट की कैंडल है। अगर ये जो ग्रीन कलर की कैंडल है, अगर ये इसके ऊपर जाती है और क्लोज होती इस पर्टिकुलर कैंडल की बॉडी के ऊपर, तो हम अपनी बाय पोजीशन NIFTY के अंदर बना लेते और मैं भी बना लेता। पर गाइस हमने देखा कि इस पर्टिकुलर कैंडल जो पंद्रह मिनट की कैंडल बनाई उसके ऊपर कोई कैंडल निकली ही नहीं, उसके ऊपर कोई कैंडल गई ही नहीं। तो हम देख सकते थे ये परफेक्ट एक शॉर्ट कैंडिडेट बनता था। अब शॉर्ट कैंडिडेट कब बनता था? जब इस पर्टिकुलर बॉक्स के अंदर दोबारा आ जाता था। इस बॉक्स के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, मेरी प्रीवियस वीडियो आप ध्यान से देख सकते हैं।
सो, आप इसमें ध्यान से वॉच करिए, मैं और भी कुछ चीज़ें प्रैक्टिस कर रहा हूँ जिसके साथ मैं आप लोगों के साथ बाद में शेयर करूँगा। इस पर्टिकुलर वीडियो पे गाइस एक चीज़ और डेवलप हो रही है इस NIFTY के अंदर, तो उसे भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। अब वो क्या है वो मैं आपको सारे वर्स्ट केस सिनेरियो आपको पहले ही बता देता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मैं ये एक पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन और ड्रॉ कर रहा हूँ, ये आप देख पा रहे हैं। अब ये पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन इंडिकेट कर रही है, मैं इसको हटा देता हूँ क्योंकि आपको कंफ्यूजन ना मिले दोबारा। एक सेकंड जी। सो ये पर्टिकुलर कैंडे ये ट्रेंड लाइन इंडिकेट कर रही है कि एक सिनेरियो और बन सकता है। वो क्या बन सकता है, हम एक एजम्पशन लेकर चल रहे हैं क्योंकि होने को कुछ भी हो सकता है। सो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए गाइस, ये देख रहे हैं यहाँ से ही ऊपर गया, ये नीचे आया, हम देख रहे हैं दोबारा ऊपर गया और अब दोबारा यहाँ पर नीचे आया। और यहाँ पर अब अगर ये सपोर्ट लेता है बाय चांस, जो कि हम कह रहे हैं कि इसके नीचे ही हमें शॉर्ट करना है, जो कि ये बॉक्स है, इस पर्टिकुलर बॉक्स के नीचे अगर ये यहाँ पर सपोर्ट लेता है, तो मैंने आपको पहली चीज़ बताई थी कि ये जो मैंने ट्रेंड लाइन प्रीवियस बनाई थी वहाँ पर रेजिस्टेंस ले सकता है। दूसरा सिनेरियो हो सकता है कि शायद वो ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक कर दे और ऊपर जाए यहाँ तक और दोबारा नीचे आ जाए, जो कि आप देख पा रहे हैं कि क्या बना रहा है, हेड एंड शोल्डर पैटर्न। होने को गाइज ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बना सकता है, तो हमें हर केस के लिए ध्यान देना है। अब क्या केस है गाइस, अब आपको अगर आप बाय करते हैं तो आपका जो टारगेट है वो 9500, 9400 तक भी जा सकता है। सो आपको ट्रेड बहुत कॉशियसली करना है। शॉर्ट आपको कब करना है, 9150 के नीचे ही करना है। उससे पहले आप करेंगे, मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियोस पे भी कहा था जब अप्रैल की एक्सपायरी आई थी कि आपको 9050 के नीचे शॉर्ट करना होगा। तब अगर आप मान के हो गए ते होते तब आप लोग अच्छा खासा जो ये जो रिकवरी आई थी उससे बच चुके होते। तो गाइस अभी भी आपको कह रहा हूँ, ये पचास सौ रुपये के अगर आप प्रॉफिट एक्स्ट्रा कमाने के बारे में सोचेंगे तो आप डेफिनेटली लॉस करते हुए जाएंगे। तो आपको करना क्या है, 9150 के नीचे 15 मिनट की कैंडल जब क्लोज होगी और जो नेक्स्ट कैंडल जो बनाएगी जब वो उसके नीचे क्लोज होगी पर्टिकुलर कैंडल के, तो ही आपको शॉर्ट पोजीशन लेनी है, वरना आप एक रिस्क लेके आप बाय पोजीशन बना सकते हैं। बाय पोजीशन कब बनानी है, जब पर्टिकुलर इंडेक्स 9250 के ऊपर एक घंटा बंद होती है। यस गाइस, एक घंटा बंद होनी चाहिए 9250 के ऊपर, तो हम एक सिनेरियो लेकर चल सकते हैं कि हाँ शायद ये 9350 तक 9500 तक जा सकती है। सो हर चीज़ के लिए तैयार रहिए। तो जहाँ सारे सिनेरियो थे वो मैंने आपको सब एक्सप्लेन कर दिए। तो ये गाइस ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो मैं सोच रहा हूँ आप लोगों के साथ, ये जो अभी लॉकडाउन चल रहा है उसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो आ, मैं एक चीज़ आप लोगों के लिए डेवलप कर रहा हूँ, जब मुझे पता चल जाएगा वो हो जाएगी तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा।
सो उसी के साथ मैं अभी इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइस, और अपने दोस्तों लोगों को जो भी शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड है उन लोगों को हमारे चैनल की तरफ लेकर जाइए और उन्हें बताइए कि हम बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं, अगर आप लोगों को समझ आता है, और उन लोगों को भी हमारे इस फैमिली में जोड़िएगा। सो गाइस, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी, जो हम वर्क कर रहे हैं आप लोगों को कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है, या अगर आप ट्रेड लेते हैं तो आप लोगों को कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। सो गाइस, बेसिकली ट्रेड को वॉच करिए, मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, ऊपर भी जाएगी नीचे भी जाएगी intraday में, और आपके targets और stop loss दोनों हिट करेगी intraday में। सो आपको बहुत जल्दी टाइम लेके प्रॉफिट लेके निकल जाना है, पूरे प्रॉफिट के लिए वेट नहीं करना है। ये मार्केट अभी पूरे प्रॉफिट को लेकर जाने के लिए नहीं है। सो इसी के साथ गाइस मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। होप करता हूँ कि जब आप मार्केट में जाएँ तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट लेकर ही निकलिए और एक फिक्स्ड अमाउंट आप डिसाइड करें कि मुझे इतना प्रॉफिट लेना है या इतना लॉस मैं झेलूंगा intraday के अंदर। पाँच हज़ार या पाँच हज़ार का प्रॉफिट या लॉस लेकर झेलिए। उसके बाद अगर आपको पाँच हज़ार का लॉस होता है भी है तो आप ये मत सोचिए कि मैं उसी दिन रिकवर करूं, या फिर आप डेफिनेटली उसी दिन रिकवर करने की कोशिश करेंगे तो पाँच का दस हो जाएगा और आप एक्ट करते करते आप अपनी जो इन्वेस्टमेंट है उसे लूज़ कर देंगे। सो गाइस, हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा, हम डेफिनेटली आपको एजुकेशन नॉलेज ही प्रोवाइड कराएंगे। सो इसी के साथ मैं Shivansh Bhasin वाइंड अप करता हूँ अभी इस वीडियो को, और मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में आपके साथ, साइनिंग ऑफ।